हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? Welcome back WiFi study with Nandini. Discuss करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट फेब के करंट अफेयर और 19 और 20 फेब के करंट अफेयर को हम क्या करेंगे, डिस्कस भी करेंगे, रिवीजन भी करेंगे। साथ में Telegram के लिंक पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में जो कंटेंट है वो उपस्थित है आपके पढ़ने के लिए, देखने के लिए, नोट्स बनाने के लिए। और चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका तहे दिल से शुक्रिया मेरे चैनल पर बने रहने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, प्यार देने के लिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के बारे में, जिसको हर साल 21 फरवरी को मनाया जाता है। यूनेस्को के द्वारा 1999 में डिसाइड किया गया था और 2000 से ही हम ये जो डे है सेलिब्रेट कर रहे हैं। बांग्लादेशियों के द्वारा अपनी भाषा के लिए जो लड़ाई करी गई, संघर्ष किया गया, उसकी याद में भी हम अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाते हैं। 2024 की जो थीम डिसाइड करी गई है वो बहुभाषी शिक्षा, अंतर पीढ़ीगत शिक्षा का एक स्तंभ है। इसके इस विषय के साथ हम ये दिन मनाते हैं। और साथ में दुनिया में बहुत सारी भाषाएं हैं, अगर भाषा बची रहेगी तो उसके साथ उनकी संस्कृति, उनकी सभ्यता भी बची रहेगी। तो इन सब बातों को ध्यान में रखकर यूनेस्को और संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है 21 फरवरी को। अगर मैं भारत के बारे में बात करूं तो भारत भाषा संगम के नाम से भाषाओं को बचाने के लिए, अपनी मातृभाषा को बचाने के लिए, अपनी जो प्रादेशिक भाषाएं हैं, क्षेत्रीय भाषाएं हैं, उनको बचाने के लिए काम करता है और नई भाषाओं को सीखने के लिए अपने युवाओं को, बच्चों को लिए, बच्चों को प्रेरित करता है। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं आरपीएसएफ। ओके, आरपीएसएफ कांस्टेबल हैं, इनका नाम है श्री शशिकांत कुमार। ठीक है, तो श्री शशि कुम-, शशिकांत कुमार को कौन सा सम्मान दिया गया है? तो देखो, इनको जो सम्मान दिया गया है वो जीवन रक्षा पदक दिया गया है। जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि अगर आपने किसी का जीवन बचाया है, कोई दुर्घटना होने से रोका है, तो आपको जीवन रक्षा पदक दिया जाएगा। तो ये आरपीएसएफ कांस्टेबल हैं श्री शशिकांत कुमार जी और इनको ये पदक दिया गया है जिसका नाम है जीवन रक्षा पदक। अच्छा, क्यों दिया गया है उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखो, प्रयागराज और छिकवी रेलवे स्टेशन पर एक महिला यात्री चलती ट्रेन से उतरने की कोशिश कर रही थी और उसके दौरान उसका जो पैर है वो फिसल गया और उससे होने वाली जो दुर्घटना है उसमें इन्होंने यानी शशिकांत कुमार जी ने अपनी जान लगाकर उस महिला की रक्षा की और जो दुर्घटना हो सकती थी उसमें कई यात्रियों को खतरा हो सकता था, उससे भी रेलवे को और यात्रियों को बचा लिया। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ही श्री शशि को शशिकांत कुमार को जीवन रक्षा पदक दिया गया है। जीवन रक्षा पदक हमारे देश में 1961 से ही दिया जा रहा है, इस बात को जरूर ध्यान। लोकसभा चुनाव के लिए पंजाब का स्टेट आइकन किसे बनाया गया है? तो लोकसभा चुनाव के लिए पंजाब का स्टेट आइकन बनाया गया है इस बार शुभमन गिल को। जैसा कि हम सबको पता है लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और पंजाब स्टेट के लिए वहां के मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने पंजाब का स्टेट आइकन बनाया है शुभमन गिल को। और इस बार का नारा दिया है अब की बार 70 पार, यानी कि जो मतदान का परसेंटेज है वो 70% या उससे ऊपर रखा गया है, इस बात को ध्यान रख लेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे नीम शिखर सम्मेलन और वैश्विक नीम व्यापार मेला <clears throat> कहाँ पर आयोजित किया गया? तो जैसा कि नीम से संबंधित शिखर सम्मेलन है तो नीम जो पौधा है उसके बहुत ही औषधीय और आयुर्वेदिक गुण हैं, तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ही नीम शिखर सम्मेलन और वैश्विक नीम व्यापार मेला दिल्ली में आयोजित किया गया है और बहुत सारी कंपनियों ने अपने नीम आधारित प्रोडक्ट को पेश किया। इसके दौरान लगभग 22 कंपनियों ने भाग लिया और अपने जो प्रोडक्ट हैं, उत्पाद हैं, उनको प्रस्तुत किया है। 19-20 फरवरी को ये हुआ है नई दिल्ली में, इस बात को समझ लेंगे। इस बार की जो थीम है वो डिसाइड करी गई है टिकाऊ कृषि, स्वास्थ्य और पर्यावरण के लिए neem. Okay, neem for sustainable agriculture, health and environment. Next बात करते हैं नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के लिए इरेडा ने किसके साथ समझौता करा है, साझेदारी करी है? तो इरेडा के द्वारा साझेदारी करी गई है पीएनबी के साथ में, यानी पंजाब नेशनल Bank के साथ में साझेदारी करी गई है कि नवीकरणीय ऊर्जा के लिए जो भी वित्तीय समावेशन है, जो भी वित्तीय जरूरतें हैं वो पीएनबी पूरा करेगा इरेडा के लिए, इस बात को समझ लेंगे। और ये जो टाई अप हुआ है वो 19 फरवरी को नई दिल्ली में हुआ है दोनों के बीच में। पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी है? देखो, हिंदू धर्म के अनुसार जो कल्कि अवतार होने वाला है वो कहाँ पर होने वाला है? तो उत्तर प्रदेश के संभल में होने वाला है। तो उत्तर प्रदेश के संभल में ही श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी गई है। पीएम मोदी उस समय उपस्थित थे, साथ में योगी आदित्यनाथ जी उपस्थित थे और जो हमारे धर्म गुरु हैं वो भी उपस्थित थे। साथ में इस कार्यक्रम में अध्यक्ष प्रमोद कृष्णन, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, ये सभी लोग उपस्थित थे। ओके, क्लियर। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। 2024 में खजुराहो नृत्य महोत्सव कहाँ पर आयोजित हो रहा है और इस बार कौन सा संस्करण है ये भी देख लेते हैं। तो 2024 का जो खजुराहो नृत्य महोत्सव है उसका जो एडिशन है वो कौन सा है? तो पचासवां है। कौन सा एडिशन है? पचासवां एडिशन है। इस बात को ध्यान में रख लेंगे। कहाँ पर हो रहा है? तो उत्तर प्रदेश के खजुराहो में हो रहा है। और इसके दौरान जो हमारे शास्त्रीय नृत्य हैं जैसे कथक है, भरतनाट्यम है, ओडिसी है, इन सब का, कुचिपुड़ी है, इन सब का प्रदर्शन किया जाएगा कलाकारों के द्वारा। और साथ में ही कथक को एक आइकन के रूप में दिखाया गया है। 1500 कथक कलाकार अपना नृत्य प्रस्तुत करेंगे और एक गिनीज बुक में एक रिकॉर्ड दर्ज करेंगे। ओके, इस बात को जरूर ध्यान में रख लेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे हम, अच्छा 26 फरवरी तक ये चलने वाला है, इस बात को भी ध्यान में रख लेंगे। ग्यारहवां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो देखो ग्यारहवां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव है और इसका जो आयोजन है कहाँ पर किया गया है? तो चंडीगढ़ में करा गया है। कहाँ पर करा गया है? चंडीगढ़ में किया गया है पेपेट फेस्टिवल का आयोजन, इस बात को भी समझ लेंगे। अच्छा, चंडीगढ़ के राज्यपाल और पंजाब के राज्यपाल कौन है? तो बनवारी लाल पुरोहित है, इनका नाम भी हमें याद होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट बात कर लेंगे। अनुराग सिंह ठाकुर ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभारंभ कर दिया है। कहाँ से शुभारंभ करा है? तो शुभारंभ करा गया है आसाम की राजधानी गुवाहाटी से, ठीक है ना। तो यहाँ पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभारंभ कर दिया गया है। और मैं आपको बता दूं कि जो ये सेवन सिस्टर्स वाला एरिया है, यानी कि जो ये सेवन सिस्टर्स है, जो ये हमारे स्टेट है, यहाँ पर you, Khelo India university games होने वाले हैं। कितने विधाओं का प्रयोग होगा, कितने एथलीट इसमें भाग लेंगे, तो 4544 इसमें एथलीट भाग लेने वाले हैं, इस बात को भी समझ लेंगे। 20 खेल विधाओं का प्रयोग होगा, 18 स्थानों पर ये खेल खेले जाएंगे। ओके, नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं। निवेश जागरूकता बढ़ाने के लिए हमारा IEPFA ने किसके साथ साझेदारी करी है? तो IEPFA ने साझेदारी करी है निवेशक जागरूकता बढ़ाने के लिए DBS Bank के साथ में। DBS Bank Bharat में 29 सालों से काम कर रहा है और बहुत से मार्केट में इसने अपनी जगह बनाई हुई है और ये स्पेशली निवेश को बढ़ाने के लिए काम करता है, ठीक है। निवेशक शिक्षा और संरक्षक, संरक्षण निधि प्राधिकरण, जिसको हम IEPFA कह रहे हैं, यानी कि अगर हम इसको देखें तो investor education and protection fund authority, okay. DBS bank के साथ इसने साझेदारी करी है और सात सितंबर, 7 सितंबर 2016 से ही इसको स्थापित कर दिया गया था निवेश को बढ़ाने के लिए। क्लियर। देखिए पॉपुलर टीवी एक्टर हैं ऋतुराज सिंह जी, इनको स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। इनको बहुत सारे टीवी सीरियल्स में, बॉलीवुड की मूवीज में और बहुत सारी सीरीज में, जैसे कि अभय, बंदिश बैंडिट्स, क्रिमिनल जस्टिस, ऐसे बहुत सारी हमने सीरीज में भी देखा है। इनका निधन हो गया है 59 वर्ष की आयु में। किस वजह से? कार्डियक अरेस्ट की वजह से। किसकी वजह से? कार्डियक अरेस्ट की वजह से। तो याद रख लेंगे। अब हम रिवीजन कर लेते हैं जो कुछ हमने कल पढ़ा। तो 19 फरवरी को हमने छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई और हिंदी तिथि के अनुसार ये जो डेट है वो हर साल चेंज होती रहती है और इस बार हमने तीन सौ चौरानवे नंबर की जयंती मनाई है शिवाजी की। ओके, 19 फरवरी को भारत मृदा स्वास्थ्य कार्ड का, की जो योजना है उसका शुभारंभ किया गया था, इसीलिए 19 फरवरी को हम मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस भी मनाते हैं। 2015 में इसकी स्टार्टिंग करी गई थी पीएम मोदी के द्वारा राजस्थान के सूरतगढ़ से। ओके, 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। और इसके बाद हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो हमने कल पढ़ा था, गुलजार और जगत गुरु रामभद्राचार्य, इनको स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जा रहा है 2023 के लिए। दुनिया का पहला लकड़ी का सैटेलाइट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो नासा और जैक्सा के द्वारा किया गया है। यानी जापान की जो एजेंसी है एरोनॉटिक्स एजेंसी और नासा, इन दोनों ने मिलकर ये कारनामा कर लिया है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत का पहला स्वदेशी जास, जासूसी उपग्रह स्पेस एक्स, इसको विकसित किया जाएगा किसके द्वारा? तो इसको विकसित किया जाएगा टसल के द्वारा। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे टी ए एस एल के द्वारा। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे प्रस्तुत युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम का क्या नाम है, तो युविका इसका नाम है। 2019 से इसको संचालित किया गया था, 2019, फिर 2022, फिर 23 और इस बार 24 में भी इसको संचालित किया गया है। भारत में जो युवा है, स्पेशली जो ग्रामीण इलाके के युवा हैं, उनको विज्ञान से जोड़ने के लिए, अंतरिक्ष से जोड़ने के लिए। ओके, इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एक कल की न्यूज़ में मैंने आपको एक वेबसाइट भी बताई थी, उसमें अगर आप बच्चे हैं, बड़े हैं, कोई भी हैं, तो उसमें रजिस्ट्रेशन और क्या-क्या है, किस तरीके से काम किया जाएगा, किन चीज़ों के बारे में जानकारी दी जाएगी, इन सब बातों के बारे में आप वहां से जानकारी ले सकते हैं। युवा सशक्तिकरण के लिए उड़ीसा सरकार ने कौन सी योजना शुरू करी है? तो युवा सशक्तिकरण के लिए उड़ीसा सरकार के द्वारा जो योजना शुरू करी गई है उसका नाम है स्वयं। क्या योजना है ये? स्वयं। इसके तहत मैंने आपको बताया था कि 18 से 35 साल के जो युवा हैं उनको 1 लाख रुपए दिया जाएगा विदाउट ब्याज, यानी बिना ब्याज के 1 लाख रुपए दिए जाएंगे। आइए नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2024 के अनुसार। हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? तो फ्रांस का है। एक सौ चौरानवे देशों में फ्रांस के जो नागरिक हैं वो बिना वीजा के, तो सिर्फ पासपोर्ट की सहायता से ही बिना वीजा के क्या कर सकते हैं, एक जा सकते हैं, आ सकते हैं, यानी भ्रमण कर सकते हैं। और भारत का जो पासपोर्ट है उसकी स्थिति क्या है? तो भारत की स्थिति पचास, पचासवीं नंबर की है, है ना, 85 नंबर पर भारत का पासपोर्ट है हेनल पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार। आईसीआईसीआई Bank के गैर कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये non executive part time chairman है, जिनका नाम है प्रदीप कुमार सिन्हा, और ये दो हज़ार उनतीस तक, दो हज़ार उनतीस, हाँ, दो हज़ार उनतीस तक ये रहने वाले हैं अपने इस पद पर। ओके, याद रख लेंगे इस बात को। आइए नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं। ईवी अवसंरचना विकास में कौन सा राज्य अग्रणी पर है? ईवी यानी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल। क्या इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के बारे में बात हो रही है? तो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के लिए जो अवसंरचना विकास है वो किस स्टेट, जो कौन सा स्टेट है जो सबसे ज्यादा काम कर रहा है इस पर? तो कर्नाटका का नाम याद रख लेंगे। और साथ में ही जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स हैं उनकी संख्या सबसे ज्यादा किस स्टेट में है? अगर ये क्वेश्चन आता है तो याद रख लेना, इनकी संख्या सबसे ज्यादा यूपी में है, यानी यूपी के लोग ज्यादा से ज्यादा इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इस सेशन में इतना ही, कल फिर मिलेंगे नए न्यूज़ के साथ में, नए खबरों के साथ में। टेक केयर, बाय बाय। खूब खुश रहना है, मेहनत करते रहना है, जीवन में आगे बढ़ते रहना है, और प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए, सपोर्ट करते रहिए, नाराज मत होइए। Bye bye, take care.